Hello दोस्तों, Great Smashes मैं आपका स्वागत है इस वीडियो को टाइटल है What Students Should Do During the Quartain Time जैसा कि आपको पता है क्रोना वाइरस पूरी दुनिया में फैल चुका है और इसकी वज़े से सारे कॉलेजिस सारी उनिवस्टी सारी कोचिंग जो है फेस्बुक पे वीडियो देखे या फिर नेट्फलेक्स, अमेज़ॉन पे वीडियो देख रहे है तो ठीक है आप इन सब के लिए एक टाइम निकालें लेकिन most of the time आपको देना है सेल्फ स्टडी के उपर क्योंकि स्टुडेंट्स के पहले एक्स्क्यूजिस होते थे कि सर मेरे कॉलेज में बहुत सारी क्लासिस है मेरे को सेल्फ स्टडी का टाइम निमलता घर पे मेरे पाँ बहुत ज़्यादा काम होता है या फिर मैं जॉब कर रहा हूँ, जॉब कर रही हूँ तो यह तो आपके लिए बहुत ही अच्छा टाइम है आप उसको टाइम को यूचिलाईज करो उस टाइम पे आप ज्यदा से ज्यदा प्रैक्टीस करो ज्यदा से ज्यदा को स्वेशन करो नोट्स जो है, क्योंकि इंटरनेट सर्विसस तो अभी चल रही है तो internet services का फाइदा उठाओ, books को पढ़ो और उनसे आप ज़्यादा से ज़्यादा knowledge जो है वो grab करो और आपको पता है कि most of the competitive exams जो है वो सारे delay हो चुके है तो आपके पास एक अच्छा time है इस time पे, आप उसको utilize करो घर के अंदर ही रो और घर के अंदर ही रहना क्योंकि जैसा कि हमारे पास instructions आ रही है कि घर के बाहर निकलना नहीं है तो घर के अंदर बैटके self study करो सबसे ज़्यादा time आपको उसके उपर लगाना है और वैसे भी competitive exam की जो student त्यारी करता है हम लोग कहते हैं कि कम से कम यार 3-4 घंटे तो आपको देने चाहिए study के उपर तो अब तो आपके पास कोई excuse ही नहीं है कि मिरको ये काम है ये मिरको वो काम है कुछ नहीं है ना घर से बार जाना तो अब आपको कम से कम 6-7 घंटे ये आपको देने पढ़ेंगे studies के उपर ताकि जो target आपने fix की है जो aim आपने fix की है तब ही जाके उस aim को आप achieve कर पाएंगे ऐसी बहुत सारे students के messages आते हैं कि sir मैं placement के लिए त्यारी कर रहा हूं मैं product based company लेना चाहता हूं या मैं service based company लेना चाहता हूं तो guys इस time पे आप घर पे बैटे prepare करें आपको पता है कि placement सारी बंद हो चुकी है अभी कोई company recruitment नहीं कर रही तो इस time पे आप इसको utilize करें अपनी skills को improve करें कोई भी एक skill बना लें चाहे आप कोई program like c programming कर लें c++ कोई भी program के उपर आ जाएं किसी भी programming को किसी भी skill को develop करें लेकिन उसमें आपको best होना है और ये time पे आप उस चीज को कर सकते हैं क्योंकि आपके पास अब ज़्यादा जो है चीजें नहीं है करने को घर पे बैटके आप ठीक है एक पूरा schedule बनाओ मलब morning से लेके रात तक एक पूरा schedule होना चाहिए क्योंकि अगर आप एक schedule बनागे चलोगे ना तो time को आप properly utilize करोगे ये कोई मैं ऐसे ही नहीं है कि मैं कोई book से पढ़के बोल रहा हूँ जो चीज मैं follow कर रहा हूँ वही चीज मैं आपको बताना जा रहा हूँ like morning में उठके सबसे पहले आप yoga करो योगा करो सूरे नमशकार करो ठीक है green tea पीो green tea नहीं है तो at least गरम पानी पीलो क्योंकि आपको पता है कि इस जो विमारी का अभी तक कोई cure आया ही नहीं है precaution is the only cure तो precaution करना ही आपके लिए सबसे बैट रहा है तो precaution करो घर पे बैट के अपने आपको healthy बनाओ अपने आपको strong बनाओ respiratory system आपका strong होना चाहिए और कब होगा अगर आप अच्छे से योग करेंगे अगर आप सूरे नमशकार करेंगे तो obviously कहीं न कहीं आप अंदर से strong होते जाएंगे और यही time है इस चीज़ को करने के लिए otherwise हुमारे पास excuses होते हैं मेरे को time नहीं है रात को मैं late होता हूँ तो इस वज़े से सुबा जल्दी निउट पाता है अब तो ऐसा कुछ नहीं है रात को आप properly time पे सोएं सुबा जल्दी उठें और इस पूरे schedule को follow करें फिर दिन में आपको at least two to three hours आपको देने है अपनी study के उपर नई से नई चीज़े जो भी आपको लगता है कि यह मेरा topic complete नहीं हुआ यह मेरे को अभी इस चीज़ में lag कर रहा हूँ तो इस चीज़ को इस time पे आप अपने आपको improve कर सकते हैं उसके बाद ठीक है आप family के साथ time spend करें क्योंकि ऐसा time जो है वो बार-बार नहीं आता है तो आपको पता है कि इस time को आप utilize कर सकते हैं अपनी family के साथ बैटके बातें करें ठीक है movies देखें घर पे आप Ludo खेले, Caromboard खेले, कोई भी game खेले जिससे आपको कहीं न कहीं आपक इसके अबारे में नहीं बोला लेकिन मैं आपको बता दूँ meditation is must क्योंकि meditation आपको बनाएगा अंदर से strong आपको पता है कि सारी तरफ ये negativity फैली हुए और इस negativity को अगर आपको खतम करना है तो कैसे खतम होगी इसके लिए आपको positivity generate करनी पड़ेगी और इस positivity कैसे generate होगी अग अब इस कमरे के अंदर इस अंदेरे को आपको कैसे दूर करना है अब आप जितनी मर्जी कोशिश कर लें ये कमरे के अंदर से अंदेरा दूर नहीं होगा ये negativity ऐसे दूर नहीं होगी अगर आप एक दीपक जला दें बल्लब जला दें तो आपको पता है कि साथ की साथ जो आपको concentrated बनाएगा आपका पढ़ाई के उपर और ज्यादा focus होगा तो ये मेरे points हैं जो मैं follow कर रहा हूं वही मैं चाहता हूं कि मेरे students भी इस चीज़ को follow करें और last में मैं आपको बताना चाहता हूं कि Facebook पे और Instagram पे हम लोग test series start कर रहे हैं test जो है वो 9-9 questions आपके लिए लेके आ रहे हैं ताकि आप 9-9 questions की practice कर सके क्योंकि most of the competitive exams बिना गुम गुमा के वही questions आते हैं repeat exact नहीं होते लेकिन कहीं logic जो है वो same ही होता है मलब topic same ही रहता है ठीक X की Y 100 की वजाए 200 कर दी तो at least मैंने इस सारे questions को analyze करके मैं Instagram और Facebook पे questions लेके आ इसलिए लेके आ रहा हूँ क्योंकि Facebook और Instagram जो है वो सबसे ज़्यादा students use करते हैं तो आप daily basis पे उन questions को solve करें and stay connected with us, stay safe and stay inside. Thank you.